दोस्तों पक्षियों की उड़ने की बात तो समझ में आती है लेकिन मचलियों की उड़ने की बात कुछ अजीब सी लगती है लेकिन समुदरों में कुछ उड़ने वाली मचलियां भी मिलती हैं इन मचलियों को फ्लाइंग फिस कहते हैं दोस्तों ये मचलियां चिडियों के जैसे तो नहीं उड़ सकती पर पहले यह पानी की सतर पर तेजी से दोड़ती हैं और अपने अगले फिंस को फैला कर हवा में उड़ने लगती हैं उड़ते समय इनके फिंस फैल जाते हैं लेकिन जैसे ही यह पानी में उटरती हैं इनके वापिस सिकुड जाते हैं दोस्तों कुछ मचलियां तो हवा में 365 मीटर लंबी उडान भी भरती देखी गई हैं फ्लाइंग फिस्ट की लंबाई 5-45 सेंटीमीटर तक होती है दोस्तों उड़ने के लिए यह अपने अगले फिंस का इस्तमाल करती है उड़ने से पहले इसे हवाई जहाच की तरह पानी में दोड़ना पड़ता है जैसे ही यह हवा में उड़ती है इसके अगले फिंस फैल जाते हैं और अपनी मासपेसियों की सहता से यह उन्हें मजबूती के साथ फैलाये रहती है कभी-कभी यह उड़ते समय पानी की लहरों से टगराते रहती है दोस्तों उस समय इसका उड़ना बहुत ही सुन्दर लगता है लहरों से टगराने के करण इसे और भी सकती मिल जाती है जिससे यह और भी अधिक दूरी तक उड़ सकती है यह मचली पानी से काफी उचाई तक हवा में उड़ती रहती है कई बार तो ऐसा देखा गया है कि यह मचली इतनी उची उड़ जाती है कि यह समुदरी जहाजों के डेक के उपर पहुंच जाती है इससे जहाज के यात्रियों को ताजी मचली खाने के लिए मिल जाती है फ्लाइंग फिश संसार के सभी समुद्रों में मिलती है लेकिन इनकी संख्या बहुत कम है इसलिए लोग इन ही देखकर आश्यर्य में पढ़ जाते हैं